दोस्तों leopard आ गया ऊपर। आवाज़ सुनो आप। वहाँ जोशी जी कैसे कोई फ़ोन पे बात कर रहा है। शमशेर एक मिनट मत करो टक टक। अरे मत करो ना दो मिनट यार। आवाज़ सुन रही है? अब आपको ये पानी की आवाज़ आ रही है। ये आवाज़ leopard की नहीं है, लेकिन लंगूर की कॉल है, अलार्म कॉल। लंगूर इस वक्त नीचे नहीं होते, पेड़ के ऊपर होते हैं। हंड्रेड परसेंट leopard आ चुका है, इसलिए लंगूर कॉल कर रहा है। ये आ ओ, ये आवाज़ आ रही है। leopard पीछे ही है बिल्कुल यहीं पे। ये दोस्तों चारों बैठे हैं अपनी धूप में। लकी को चेन से बाँध रहे थे, अभी निकल गया। जब अभी दूध वूध दिया, अब यहीं कहीं घूम रहा है। अगर तीन आदमी जाएँगे उसको पकड़ नहीं सकते।
इससे ज़्यादा टाइट भी नहीं होगा ये।
हैं?
इससे ज़्यादा
अरे तो वो लगाओ ना एम सील।
एमसील तो लग जाए।
नहीं मुझे लगता नहीं कि पानी पानी गिरेगा।
पानी पानी नहीं गिरना चाहिए। नहीं नहीं किनारे किनारे जाना चाहिए क्योंकि रबड़ टाइट होती है।
तो एक बार डाल के देखो पानी।
चूड़ी हो गया इसके बराबर।
नीचे से लगा दो ऊपर, या एक सोल्यूशन ये है, पहले एम सील की एक उसमें क्या?
हाँ। क्या? अबे नहीं बात कर रहे हैं। यहाँ इतना ढीला है चूड़ी इसके बराबर हो गई कस गई।
अरे वो तो हो गई।
हाँ।
ऊपर इधर दिखाओ।
हम्म।
यहाँ से अगर पानी घुस रहा है डाल के देखो तो इसको उठाओ, इस पहले इसको ढीला करो, यहाँ एमसील लगा के उसको बिठाओ, चिपक जाएगा।
हाँ घुसेगा ये। गोल में ना।
हाँ ये दोस्तों नए तरीके का सिंक या वॉश बेसिन बना रहा हूँ, क्योंकि ये जो बॉनफायर एरिया है यहाँ पे हाथ धोने का नहीं है, तो डाइनिंग हॉल का जो वॉश बेसिन है वहाँ जाना पड़ता है। तो मैंने सोचा कि नॉर्मल वॉश बेसिन क्यों बनाया जाए, तो ये कढ़ाई को कटवा के लाया हूँ मैं, इसमें सिस्टम बना दिया पूरा। जब मैं सेट करूँगा तो आप देखना कैसा है, अच्छा लगेगा। तो इसमें बना रहा हूँ वॉश बेसिन।
इसका इसका दो आर्सल मिल जाता तो मज़ा आ जाता तब तो कपड़ा
दो वॉशर ऊपर से वॉशर से नहीं चिपकेगा, मैं बता रहा हूँ, तुम उसको पहले पानी डाल के देखो पहले। हाँ ऊपर से वॉशर के बाद तो ऊपर उठ जाएगा ना उसमें।
नहीं इधर से लगाने का।
अरे इधर से तो कुछ नहीं है, वॉशर तो मिल जाएगा मार्केट में तुम्हें। लो ये गया शमशेर जी, ये देखो ये, और <laughs> डिस्प्ले से ही जा रहा है।
अब जा रहा है तो जा रुक थोड़ी सकता है।
अगर ओरिजिनल डिस्प्ले तो बच गई होगी, वरना हाँ तो गई।
ओरिजिनल है सर। अरे ऐसे कैसे चली जाएगी? और ना नहीं तो सीट का है ना ऊपर वाला वो लगा है।
अच्छा पहले से पहले से ही है क्या निशान है? अच्छा ये ऊपर वाले का, अच्छा। हम्म।
तो दोस्तों ये सुबह इनको खाना दिया, आज इधर दिया तो फिर इन्होंने आज थोड़ी गंदगी करी। कई लोगों के मैसेज आ रहे हैं कि आप लकी का नाम चेंज कर दो उसमें। ठीक है, नाम तो चेंज नहीं हो सकता, लेकिन मैं समझ रहा हूँ कई क्या लकी ना इंसानों का नाम बहुत होता है। लेकिन इस नाम के जब वो पुराने डॉग का नाम रखा था, मेरे भाई ने रखा था। दोस्तों, जो पुराना वाला डॉग था हमारा लकी, उसमें क्या था कि जब मैं जिद कर रहा था, क्योंकि मेरे पापा को पसंद नहीं था कुत्ता पालना, मैं बहुत जिद कर रहा था बर्थडे पे चाहिए, बर्थडे पे चाहिए, नहीं मान रहे थे। तो मैंने चपरासी भेज के एक देसी कुत्ता मंगा लिया तो बंगले के अंदर ही एक ईंट का घर बना के रख दिया। मैंने कहा आप घर में नहीं पालोगे, मैं तो यहाँ पालूँगा। तो लॉन में जो प्रोफेशनल डिप्टी कलेक्टर होते थे पापा के पास ट्रेनिंग के लिए आते थे, एक थे कामेश्वर पाठक जी, वो बैठे थे। तो बोले अरे ये तो सर आपने क्या पाल लिया है, तो शुद्ध देसी कुत्ता है। पापा बोले मैंने नहीं पाला, ये विक्की है, नहीं मान रहा है उससे। तो बोले सर जेलर साहब के यहाँ पोमेरियन डॉग ने बच्चे दिए। तो जब पापा ने देख लिया कि ये तो देसी ही पालेगा, तो फिर उन्होंने कहा ठीक है मंगा देंगे। तो भेजा चपरासी को, फ़ोन कर दिया उनको, तो वहाँ से एक डॉग को लेके चपरासी आ गया। तो वो बहुत छोटा था उस टाइम पे, तो वो था लकी। तो मेरे भाई ने बोला था कि अगर पापा मान गए तब मैं बताऊंगा नाम क्या रखना है, तब तक वो नाम नहीं बताया। तब जब आ गया तो बोला इसका नाम रखेंगे लकी। कहाँ से नाम आया? पापा के एक सीनियर थे, बॉस थे पहले रायसेन में, रिटायर हो गए, तो उनके घर मिलने गए थे। उनके डॉग का नाम, उनका था लासा डॉग, उसका नाम था लकी। वो नोट कर लिया था भैया ने कि जब कभी कुत्ता पालेंगे तो ये रखेंगे, तो ऐसे नाम रखा था। फिर जब भी वही नाम रहता है तो इसका भी नाम मैंने वो रख दिया। लेकिन ये प्रॉब्लम तब भी आती थी जब मेरे दोस्त स्कूल जाते थे, घर जो आते थे वो दूसरे को बोलते थे। जैसे आजकल एक बहुत बड़ा डॉक्टर है विदिशा पीयूष, उसने अपना हॉस्पिटल बना दिया। वो बोलता था यार सवित्र बड़ा लकी है। तो दूसरा लड़का बोला हाँ यार, सारे हंस रहे हैं लकी है लकी है। बोला हंस क्यों रहे हो? तब किसी ने बताया Vivek Awasthi के कुत्ते का नाम लकी है। तो ऐसा तब भी चलता था। ये दोस्तों जो वॉश बेसिन बना रहे हैं, कढ़ाई वॉश बेसिन, उसको गाड़, उसको लगा रहे हैं बल्लियों से, और इसको सेट कर दिया है कुर्सी में। कुर्सी के आगे के पाए, जो ख़राब कुर्सी थी, पाए काट दिए, और यहाँ लग जाएगा नल, और ये सोलर लाइट रहेगी तो ये वॉश बेसिन इस जगह पे आ जाएगा, और जो वेस्ट वाटर है उसका वो यहीं से इस नाले में चला जाएगा। ये जो कढ़ाई वॉश बेसिन बना रहा हूँ मैं, इसमें पेंट कर रहे हैं, ये लाल कर दिया क्योंकि ये पेंट हमारे पास पड़ा हुआ था, पीला भी है बॉर्डर पे, और ये इसके जो हैंडल है इसको पीला मार देंगे। और ऐसा ही एक वॉश बेसिन में नीचे वाले बॉनफायर एरिया में बना दूंगा। ऊपर वाले में ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऊपर वाला जो बॉनफायर एरिया उसके बगल में डाइनिंग वाला वॉश बेसिन लगा ही हुआ है, तो वहाँ हाथ धोने की दिक्कत नहीं है। यहाँ की सॉल्व हो गई। अभी क्या है, लोग ऐसी बॉटल लेके या इससे मयूर जग से ही हाथ धोते थे। अच्छा भी लग रहा है, मुझे पूरी उम्मीद है कि बहुत सारे लोग इसको कॉपी करेंगे।
और जब हम इसको बना रहे हैं, पीछे से बार्किंग डियर बोल रहा था अभी, उसी इलाके से जहाँ पे leopard अभी जिसने बैल मारा और जो रिज के बगल वाला इलाका मैंने बताया था कि जहाँ leopard रह रहा है, अभी अभी बार्किंग डियर बोल रहा था। ये देखिए बुलबुल, इसके सिर पे हॉर्न सा है, सींग सींग जैसा बना हुआ है। है तो बुलबुल, लेकिन ये शायद हिमालयन बुलबुल है। इसका वेंट पीला होता है। चली गई पीछे, ये आ गई फिर से यहाँ पे, क्योंकि नॉर्मल बुलबुल का वेंट जो होता है लाल होता है, इसका शायद पीला है, दिख नहीं रहा। देखिए दोस्तों, हमने नल भी लगा दिया, और क्योंकि ये बॉनफायर एरिया में है तो झूठे हाथ भी हो सकते हैं, तो ऐसा वाला नल लगाया कि एक बार में ही खुल जाए, बंद हो जाए। दोस्तों सामने पहाड़ से चिल्ला रहे हैं बाघ बाघ करके, फिर बाघ यहाँ पे leopard को बोलते हैं। ये ये पीकॉक की कॉल हुई है, ये जो पैप करके हुई है स्ट्रेस कॉल है। उधर से दूर से बार्किंग डियर कॉल आ रही है, वो दूसरे leopard या टाइगर के लिए है। ये आवाज़ यहाँ पे leopard आ चुका है और उसके लिए पीकॉक भी स्ट्रेस कॉल कर रहा है और गांव वाले भी एक दूसरे को चिल्ला रहे हैं या उसको भगा रहे हैं बाघ बाघ करके। वो देखिए आवाज़ आ रही बाघ बाघ। स्ट्रेस कॉल बार बार हो रही है। ये देखिए, ये हुई ना पैप, ये दो जो एक नॉर्मल कॉल थी, एक स्ट्रेस कॉल थी। इस साइड से पीकॉक की कॉल आ रही है। आजकल बहुत ज़्यादा एक्टिव है वो leopard, क्योंकि उसके हाथ से शिकार निकल गया ना। ये सब देखिए अपनी बकरियां बंद कर रहे हैं तेज़ी के साथ। यहाँ पे मैं भागते हुए देखा बकरियों को। ये राजू का घर है।
लगातार कॉल आ रही है, इसका मतलब leopard इधर कहीं है, यहीं से चिल्लाने की आवाज़ आ रही है। तो आज leopard वहाँ नहीं है, यहाँ है। कल जब राजू बीड़ी पी रहा था तो बोला ना यहीं तो बैठा रहता है। मैंने कहा था इस नाले में हो सकता है, बोला यहीं तो बैठा रहता है। दूर से बार्किंग डियर की आवाज़ आ रही है, वो सामने वाले पहाड़ से। छह भी leopard के लिए बार्किंग डियर बोलने लगा। वहाँ पे अलग है, यहाँ पे अलग है। ये देखिए साफ आवाज़ आ रही है यहीं पे। इस वक्त एक साथ तीन जगह शिकार चल रहा है, एक यहाँ चल रहा है, एक यहाँ चल रहा है और एक वहाँ चल रहा है। ये देखिए एकदम पास में। फिर से लोग चिल्लाने लगे, हट हट भाग भाग। वो मणिकूट पर्वत से दूर से आवाज़ आ रही है बार्किंग डियर की। ये मुकुल शर्मा जी आए हैं रांची से, और आपका क्या नाम है?
मुकेश।
मुकेश जी। तो क्या आप लोग शादी में आए यहाँ पे?
जी भाई की शादी है तो हम लोग स्टे कर रहे हैं अमरता बाई गंगेश रिसोर्ट में।
अच्छा, हाँ हाँ।
तो आ, विकी भैया से बात हुई तो आना तो यहाँ था ही। तो बिल्कुल जैसे ही हमें टाइम मिला हमें फुर्सत के क्षण मिले हम लोग बिल्कुल गाड़ी भगा के आए हैं। इनका एक वीडियो है how to reach Junglee resort. बस वो देखते रहो ईजिली किसी पूछने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल ईजिली हम लोग यहाँ पहुँच गए।
तो आप तो वाइल्ड लाइफ को पसंद करते हैं, ये मुकेश जी करते हैं?
हम्म हम्म।
इसके पहले कब ऐसा फील किया था वाइल्ड लाइफ?
हजारीबाग में।
अच्छा, safari की है वहाँ पे?
नहीं हजारीबाग में अ, मेरू कैंप में हम लोग रहते थे।
अच्छा, वो jungle में ही है।
बिल्कुल jungle के बीचे बीच है।
हम्म, तो वहाँ leopard है?
अ, टाइगर था पहले।
अच्छा, पहले, अभी फिर आ गया टाइगर।
हाँ। फिर अभी इधर आए।
हम्म
नहीं बट यहाँ पे जो हम लोग ये सोच के नहीं आए थे हम लोग हल्दी ख़त्म हुई हम लोग आ गए। आ करके बैठे हैं विकी भैया ने चाय ऑफ़र करी।
चाय पीते पीते ऐसा माहौल बन गया है यहाँ का, जो हम लोग देखते हैं वो यूट्यूब में या आप कैसे भी, वो कुछ नहीं है, क्योंकि यहाँ सामने से अभी तीन शिकार चल रहा है। एक सामने जो गाँव वाले भगा रहे हैं, धाड़ धाड़ आवाज़ कर रहे हैं, एक जस्ट हमारे पीछे यहाँ जहाँ मोज़ेक बार्किंग डियर वो अपना कॉलिंग कर रहा है, और एक तीसरा वहाँ उस पहाड़ से मणिकूट पर्वत से।
मणिकूट पर्वत हाँ। हम्म।
तो बिल्कुल इको होके आ रहा है। और ऐसा लग रहा है कि वही मैं बता रहा था अभी अपने भैया से कि आपको कभी ऐसा फील हुआ है कि आप एपेक्स प्रेडेटर नहीं हो, आप फूड फूड लाइन में आप नीचे हो।
ठीक बात अभी आप ये बता रहे थे कि जो वीडियो में दिखता है jungle उससे कहीं ज़्यादा घना है। तो एक बार मैं दोबारा 360 डिग्री दिखा दूँ आपको, क्योंकि मोबाइल में उतना कैप्चर हो नहीं पाता, कितना भी आप वाइड एंगल लो चाहे जो लो। तो मैंने एक बार फिर आपको दिखा देता हूँ 360 डिग्री व्यू। ये दोस्तों अपना जो सिंक बनाया था हमने, वॉश बेसिन बनाया था, कढ़ाई वॉश बेसिन, ये चालू हो गया। यहाँ पे एक सोलर लाइट लगी हुई है। तो अचानक से मुझे आइडिया आया था, पहले मैं सोच रहा था गोल कांच का लगा दूं, फिर अचानक से भी ओले गिरे थे ना, तो मैंने कहा जब कुर्सियाँ टूट गई तो वो टूट जाएगा। फिर मैंने सोचा लोहे, अचानक दिमाग में आ गया कढ़ाई का बना दूं तो कैसा रहेगा, गोल होता ही है वो, तो अच्छा बन गया, देखने में भी अच्छा लग रहा है मेरे ख्याल से। ये देखिए, ये दोस्तों आज हम बना रहे हैं पंपकिन बिरयानी। चावल उबाल लिए, ये पंपकिन उबल रहा है, इसके ऊपर का ढक्कन काट के अंदर से सफाई कर दी है, पूरा अंदर का जो था सामान सब निकाल दिया है। अब इसके अंदर बिरयानी बनाएंगे। ये हमने यूट्यूब पे देखा था, इसके दो तीन तरीके हैं, तो उबालने वाला आज हम ट्राई कर रहे हैं। और ये इसके अंदर जो है घी लगा देंगे, क्योंकि अंदर फिर चिप नहीं तो चिपकेगा वो। तो ये पुष्कर घी निकाल रहा है। एक बार बॉनफायर पे मैं ट्राई करूँगा वो वाला भी, जो आग पे जला के बनाते हैं। अभी हमें डाउट था कि पूरा पंपकिन ही जल जाएगा, तो घी को गर्म करके फिर इसके अंदर लगा के इसके अंदर लेयर्स में भरेंगे। पहले चावल भरेंगे, फिर सब्जी, फिर चावल, फिर सब्जी। वो हमने यूट्यूब पे ही देखा है। तो उससे क्या है, बिरयानी तो बन जाएगी, साथ में उसका पंपकिन का फ्लेवर भी आ जाएगा। तो ये देखिए अंदर से पूरा साफ़ है। इसका एक ढक्कन सा निकाल लिया। ये जो घी है गरम ऑलमोस्ट हो गया है।
अब ये घी इसके अंदर फैला दिया ताकि चावल इसमें चिपके नहीं। और इस घी का फ्लेवर भी आ जाएगा फिर बिरयानी में। लगा तो तेल भी सकते थे, लेकिन तेल लगाते तो फिर तेल की स्मेल आती है। ये मिक्स वेज तैयार कर ली है क्योंकि पता नहीं पंपकिन के अंदर पकेगा कि नहीं पकेगा तो हमने वो रिस्क नहीं लिया। पहले से ही चावल भी उबाल लिया है और ये सब्ज़ी भी बनी हुई है तो कोई चांस नहीं कि नहीं बनेगा। अब ये पूरा पंपकिन भर दिया है और बीच बीच में चावल रखे हैं बीच बीच में सब्ज़ी रखी है। क्योंकि ऐसा नहीं किया कि चावल डाल दिए और सब्ज़ी तो चावल भी अच्छा है, बासमती तो नहीं तो अननेसेसरी मिलाने में टूट जाता है वो। पूरा पैक हो गया है मेरे ख्याल से, पूरा आएगा भी नहीं। अब ये मसाला, ऊपर से एक्स्ट्रा मसाला डाल दिया। अब इसका ढक्कन बंद करेंगे। थोड़ी सब्ज़ी और बची भी डाल देना है। अब ये ढक्कन पैक कर दिया। अब इसको उबलने के लिए रख देंगे करीब 10 से 15 मिनट के लिए। और उसके बाद देखते हैं, आज तक तो कभी खाई नहीं। देखते हैं कैसी बनी वेज बिरयानी। ये दोस्तों हमने पंपकिन के अंदर बनाई वेज बिरयानी। अब इसको निकाल रहे हैं। इसमें पहले चावल की लेयर, फिर मिक्स वेज की लेयर, फिर चावल की लेयर, फिर मिक्स वेज की लेयर बना दी थी। और ये पुष्कर ने बनाई है चटनी। एक्चुअली हमने कई सारे तरीके देखे थे तो ये उबालने वाला देखा। एक आध दिन मैं आपको आग में भून के भी बताऊँगा इसको। बस हो गया। बंद नहीं किया फिर भी चिल्ला रही है वहाँ से। मतलब उसका है कि उसके पास खड़े रहो, अकेले नहीं रहना। अभी पक्का बाहर आ रही होगी। ये लो, आ गई।
और अभी धूप आने में बहुत टाइम है। यहाँ इसके अंदर घुसने की कोशिश कर रही है वो कि ठंड ना लगे। वो भाई साहब, वहाँ मैंने प्लेट रखी तो वही खाने लगे। वहाँ से आता हूँ तो वहाँ से निकल के आते इनका है कि मेरे पास खड़े रहो। ये देखो, अब मेरे पैरों पे चढ़ के सोएँगी ये। हम्म ठंड लग रही है तो क्या करूँ ये मैं क्या करूँ बताओ? नहीं खोलो तुम लोग चिल्लाना शुरू करते हो। बाकी तुम्हारे साथियों को ठंड कहाँ लग रही है बताओ, तुम्ही को लगती है। हम्म। ये थोड़ी कमज़ोर है ना, इसलिए इसको ठंड ज़्यादा लगती है, वरना ये सब तो मस्त घूम रही होती है, इन्हें कुछ नहीं होता। और ये है कि अकेले रहती भी नहीं है, इसको चाहिए साथ में कोई। आओ तुम रैबिट के पास आओ, रैबिट के पास आओ आओ रैबिट के पास। ये नींबू के पत्ते बड़े शौक से खाते हैं। अभी पुष्कर देगा किचन से सामान लाके। कल हमने पंपकिन के अंदर वेज बिरयानी बनाई थी, वीडियो में आप देखोगे तो बढ़िया था। वो तो खैर उबाल के बनाई थी, एक आध बार उसको आग पे रख के भी बनाएंगे। क्यों नहीं चल रही वहाँ, ये घुस रही है अंदर। ये पुष्कर चाय लेके आ गया। ये है हनी टी। दोस्तों अभी रात को एकदम सन्नाटा है। शाम को कॉल हो रही थी, लेकिन रात को बिल्कुल कॉल नहीं हो रही। आप देख रहे हो सामने तीन चार लाइटें दिख रही हैं पहाड़ पे, वहीं से आवाज़ आ रही थी। फिर शाम को फिर कुछ सब्सक्राइबर आ गए थे पंजाब से। और ये मणिकूट पर्वत दिख रहा है। ये अपनी सोलर लाइट है, सेंसर लाइट। थोड़ा सा मूवमेंट करेंगे तो जल जाएगी। ये जल गई। इस पार भी दिखाता हूँ, जहाँ से अक्सर चांसेस बनते हैं leopard की आवाज़ के या उसके, लेकिन अभी कुछ भी नहीं दिख रहा, एकदम अंधेरा है, किसी तरह की कोई आहट नहीं है। तो लगता है उसे शिकार मिल चुका है।
बहुत दूर कहीं से कुत्तों के भौंकने की आवाज़ आ रही है, लेकिन यहाँ कोई साइंस नहीं है। लकी जी को अंदर भेज दिया गया है, बाकी के जो चार चार जो पपीज़ हैं, उनको भी अंदर कर दिया है। हालाँकि लकी जी बहुत लकी हैं, leopard के हमले में बाल बाल बच गए हैं और उनका अंदाज आजकल कुछ ऐसा है जैसे वो बोलते हों, मैं मौत को छू के टक से वापस आ सकता हूँ। क्योंकि आज भी ब्रेक हाउस के बाहर निकल गए थे, मैं ज़बरदस्ती पकड़ के लाया, मंदिर में पूजा करने गया, पीछे निकल गए, वहाँ से उतरे, उधर जंगल ही जंगल है। लेकिन हमेशा बाँध के रखा नहीं जा सकता, क्योंकि वो कैदी बन जाएगा, फिर उसकी ज़िंदगी किस काम की जो पूरा ज़िंदगी भर एक कमरे में ही बंद रहेगा तो। वैसे भी लकी पहाड़ में पैदा हुआ जहाँ वो लाइटें दिख रही वहाँ का है। तो अगर वो वहाँ होता तो भी वो leopard के साय में जी रहा होता। यहाँ भी साय में जी रहा है, शायद हम ज़्यादा ध्यान दे पा रहे हैं यहाँ पे। तो जैसा कि उसका नाम है लकी, वैसा ही उसका भाग्य होगा। चलिए दोस्तों, इस वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए ऑल द बेस्ट. Vande Mataram.